नमस्कार दोस्तों, जिस वैकेंसी के आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे उसका नोटिफिकेशन आ गया है। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा विज्ञापन जारी कर दिया गया है। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा जारी कर दिया गया और विज्ञापन संख्या है दो दो हज़ार तेईस। ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि भी दे दिया गया है पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस, पाँच नवंबर तक आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर पद की बात किया जाए तो पुलिस अवर निरीक्षक का पद निकला है, पुलिस सब इंस्पेक्टर का, और वेतनमान लेवल छः का है और रिक्तियों की संख्या बारह सौ पचहत्तर है, बारह सौ पचहत्तर है, एक हज़ार दो सौ पचहत्तर है। इन पदों पर नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के द्वारा आयोजित किया जाएगा और विज्ञापन संख्या है दो दो हज़ार तेईस। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगा पाँच अक्टूबर दो हज़ार तेईस से और एक महीना का समय दिया गया है, पाँच नवंबर दो हज़ार तेईस तक भरा जाएगा, पाँच अक्टूबर से पाँच नवंबर तक। आवेदन के लिए पात्रता है कि वो भारतीय नागरिक होना चाहिए। अभ्यर्थी को शैक्षणिक योग्यता के बारे में बताया गया कि दिनांक एक आठ दो हज़ार तेईस तक किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त उसके समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए एक अगस्त दो हज़ार तेईस तक। और उम्र सीमा की गणना होगा भी एक अगस्त दो हज़ार तेईस के आधार पर की जाएगी। एक अगस्त दो हज़ार तेईस के आधार पर किस तरह किया जाएगा तो मैट्रिक या समकक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार अनारक्षित समान कोटि के पुरुषों के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम उम्र 37 वर्ष तथा महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम उम्र 40 वर्ष है अनारक्षित समान कोटि के अभ्यर्थियों के लिए। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम उम्र 40 वर्ष है और ये गणना किया जाएगा एक अगस्त 2023 तक। उसी तरह अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के पुरुषों एवं महिलाओं तथा थर्ड जेंडर अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष और अधिकतम उम्र 42 वर्ष किया गया है। बिहार के वैसे सरकारी सेवकों को उच्चतर वेतनमान के सेवा या संवर्ग में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं में भाग लेने हेतु अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, जिन्होंने नियमित सेवा में न्यूनतम तीन वर्षों की अवधि पूरी कर ली गई है। देखते हैं अभ्यर्थी की शारीरिक मापदंड क्या होनी चाहिए। तो ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई अंक देय नहीं होगा, लेकिन ऊंचाई वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग पुरुषों के लिए न्यूनतम एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम एक सौ साठ सेंटीमीटर, एक सौ साठ सेंटीमीटर होना चाहिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के पुरुषों के लिए न्यूनतम एक सौ साठ सेंटीमीटर, सभी वर्गों की महिलाओं के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ पचपन सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर सीना की बात किया जाए तो सिर्फ पुरुषों के लिए अनारक्षित वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए बिना फुलाए इक्यासी सेंटीमीटर न्यूनतम होना चाहिए और फुलाकर छियासी सेंटीमीटर न्यूनतम होना चाहिए, यानी पाँच सेंटीमीटर फुलाने के बाद आना चाहिए। फुलाने के बाद सीना कम से कम पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना अनिवार्य होगा। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए बिना फुलाए उनासी सेंटीमीटर और फुलाकर चौरासी सेंटीमीटर। महिलाओं के लिए सीना की मापी नहीं होगी। वजन की बात करते हैं तो सभी वर्ग की महिला उम्मीदवारों के लिए न्यूनतम वजन अड़तालीस किलोग्राम होना आवश्यक है। टी की प्रक्रिया की बात करें जाए तो पहले लिखित प्रतियोगिता होगा और वो दो चरणों में होगा, प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा होगा। लिखित परीक्षा के सभी पत्र बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होंगे।
प्रथम चरण का जो होगा वो कुल संख्या कितने प्रश्नों का होगा, 200 अंकों का एक पत्र होगा और प्रश्नों की संख्या 100 होगी और समय जो होगा वो 2 घंटे की होगी, जिसमें 30% से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियां के 20 गुना सफल अभ्यर्थियों को चयन किया जाएगा। और द्वितीय चरण मुख्य परीक्षा होगा। प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने के अवसर प्रदान किए जाएंगे। और मुख्य परीक्षा 2 पत्र होंगे, मुख्य परीक्षा में 2 पत्र होंगे। प्रथम पत्र 200 अंकों का समान हिंदी का 2 घंटे का होगा, जिसमें 100 प्रश्न होंगे और न्यूनतम पासिंग 30% अंक करना होगा, अनिवार्य लाना होगा, अन्यथा जो होगा मेधा सूची में आयोग घोषित कर दिया जाएगा। समान हिंदी पत्र का प्राप्तता जो होता है वो मेधा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा। द्वितीय जो पत्र है वो समान अध्ययन, समान विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित, मानसिक योग्यता जात से संबंधित होगा। द्वितीय पत्र का पूर्णांक जो होगा वो 200 को होगा, जिसमें प्रश्नों की कुल संख्या 100 होगी एवं परीक्षा की अवधि भी 2 घंटे की होगी। दोनों चरणों की परीक्षा में प्रत्येक गलत उत्तर के लिए 0.2 अंक काटा जाएगा। उत्तर पुस्तिका 2 प्रतियां में होगी, जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी। मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियों के 6 गुना अभ्यर्थियों को चयन कोटिवार मेधानुसार शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए किया जाएगा। अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा में मात्र उत्तीर्ण होना आवश्यक होगा। और जो तृतीय चरण का होगा वो शारीरिक योग्यता या दक्षता परीक्षा होगा। और इसमें क्या क्या होगा, तो सबसे पहले तो दौड़ होगा। सभी कोटि के पुरुषों के लिए 1.6 किलोमीटर की दौड़ होगा, यानी 1 मील का होगा, जिसका समय सीमा रहेगा 6 मिनट 30 सेकेंड। और महिलाओं के लिए 1 किलोमीटर की दौड़ होगी, जिसमें 6 मिनट का समय दिया जाएगा। अधिक समय लेने वाले अभ्यर्थी असफल घोषित होंगे। ऊंची कूद होगा, न्यूनतम जो होगा ऊंची कूद ये 4 फीट का होगा और महिलाओं के लिए न्यूनतम 3 फीट की ऊंची कूद होगी। लंबी कूद की अगर हम बात करते हैं तो वो होगा न्यूनतम 12 फीट पुरुषों के लिए होगा और महिलाओं के लिए कितना होगा, 9 फीट होगा लंबी कूद के लिए। अगर गोला फेंक की बात करें तो सभी कोटि पुरुषों के लिए 16 पाउंड का गोला न्यूनतम होगा, यानी 16 फीट फेंकना होगा और 16 फीट से कम फेंकने वाले पुरुष अभ्यर्थी को असफल घोषित किया जाएगा। महिलाओं के लिए 12 पाउंड का गोला न्यूनतम 10 फीट फेंकना होगा। किस तरह पद का बंटवारा किया गया कि आरक्षण कोटि का और कुल पद कितना, महिलाओं के लिए क्षैतिज रूप से जो 35% उसमें कितना सीट आएगा और स्वतंत्रता सेनानियों के लिए क्या क्या सीट मिला है यहाँ पर देख सकते हैं। अनुसूचित जाति के लिए इस बार 275 सीट आया है, जिसमें से 66 महिलाओं के लिए है। अनुसूचित जनजाति के लिए मात्र 16 सीट है और महिलाओं के जिसमें 4 है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए काफ़ी ज़्यादा है, 238 है, जिसमें महिलाओं के लिए 75 है। पिछड़ा वर्ग के लिए मात्र 107 सीट निकला है, जिसमें 36 महिलाओं के लिए है। पिछड़ा वर्ग के महिलाओं के लिए 82 सीट है। अनारक्षित पद है कितना, 441, यानी जनरल कैटेगरी के लिए 441 है, जिसमें 153 महिला रहेगा। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग में 111 पुरुषों का है, जिसमें से 34 महिला भी रहेगा। 111 में 34 महिला भी रहेगा। ट्रांसजेंडर के 5 सीट दिया गया, यानी टोटल 1275 है, जिसमें 368 जो है वो है महिलाओं के लिए और टोटल जो 22 सीट है वो स्वतंत्रता सेनानी के पोता पोती नाती नतनी के लिए आरक्षित किया गया है। तो इस तरह सीट का बंटवारा है, इसे अच्छे से देख लीजिए और आप अपना जोड़ लीजिए कि आपका सीट कितना है और आप अभी से तैयारी में लग जाइए। ऑनलाइन जल्द से जल्द भर लीजिएगा क्योंकि बाद में सर्वर बिजी रहता है तो थोड़ा मुश्किल होता है भरने में। ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि 5 नवंबर 2023 निर्धारित है, इसमें कोई विस्तार नहीं किया जाएगा, इसलिए आप भर लीजिए फॉर्म और अभी से तैयारी में लग जाइए और हमारे चैनल से जुड़े रहिए क्योंकि इस चैनल पर कई बुक के प्रैक्टिस सेट और करंट अफेयर्स रेगुलर बेसिस पे अपलोड किया जाता है। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।